दोस्तों, क्या आपका गर्मियों में मीठा खाने का मन होता है? तो इस तरह से बनाएं ये लड्डू। बहुत ही कम खर्चे पर आपके घर में बन जाएंगे। बनाना भी बहुत आसान है और इम्यूनिटी से भरपूर होंगे ये लड्डू। इसमें आपको विटामिन, प्रोटीन भरपूर मात्रा में मिलेंगे। कैल्शियम की कमी जो आपके अंदर है वो कमी दूर हो जाएगी। चलिए बनाना सीखते हैं ये लड्डू। दोस्तों, ये लड्डू बनाना बिल्कुल आसान है और बिल्कुल कम खर्चे पर आप घर में इजीली बना लेंगे। लड्डू बनाने के लिए मुझे यहाँ पर चाहिए एक कटोरी घी। इस तरीके से आपने घी लेना है, लेकिन इसमें से आधी कटोरी आपने कढ़ाई में डाल लेना है घी को। देसी घी आप ले लीजिए, क्योंकि लड्डू बना रहे हैं हम, देसी घी में बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं। तो इस तरीके से आप आधा कटोरी घी ले लीजिए, कढ़ाई में डाल लीजिए और इसे गर्म कर लीजिए। और यहाँ पर मुझे चाहिए आधा कटोरी सूजी। आप सूजी को छान कर ले लीजिए। गर्म घी में आपने सूजी को डाल लेना है इस तरीके से और इसे हिलाते रहें। थोड़ा सा इसको भून लेते हैं। दोस्तों, मैं यहाँ पर ये बना रही हूँ आटे के लड्डू। जो आटा हम घर में खाते हैं, आटे की रोटी खाते हैं, वही आटा मैंने लिया है, गेहूं का आटा। गेहूं के आटे के ही हम लड्डू बनाएंगे। इसमें मैं सूजी ले रही हूँ आधा कटोरी और आटा लूंगी मैं पूरी एक कटोरी। यही अनुपात में दोस्तों आपने लड्डू बनाना है। आधा कटोरी मैंने अभी घी डाला है, उसमें आधा कटोरी ही सूजी डाली है। इसको दो मिनट के लिए हम भून लेते हैं, क्योंकि सूजी ज्यादा टाइम लेती है भूनने में, इसलिए मैं इसको पहले डाल रही हूँ। आप छान कर ले लीजिए और दो मिनट भूनने के बाद आपने इसमें आटा डालना है, जो आटा हम घर में यूज करते हैं। अगर आपके पास मोटा आटा है तो आप सूजी ना लें, सिर्फ आटे से ही ये लड्डू बना सकते हैं। आपने आटा डाल लेना है और इसे मिक्स कर लेना है और इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर आपने भूनना है दस मिनट के लिए। इसको ज्यादा फ्लेम पर आपने नहीं भूनना है, तेज आंच बिल्कुल भी ना करें जब आप इन लड्डू को बना रहे हो, क्योंकि तेज आंच में आपके लड्डू अच्छे नहीं बनेंगे। लो टू मीडियम फ्लेम आप रखें और भूनते वक्त दोस्तों इस तरह से पलटे पर आपके अगर चिपक जाए आटा, जितनी भी बार चिपके उसी टाइम आपने निकाल देना है, क्योंकि फिर ये यहाँ से कच्चा रह जाएगा, पूरा अच्छी तरीके से नहीं भुनेगा। तो हमने इसको भून लेना है। धीरे धीरे आपका कलर पलटने लगेगा, इसका थोड़ा सा हल्का सा पलटने लगेगा कलर। तो इसी स्टेज तक हमने इसको भूनना है। ये बिल्कुल भी कच्चा नहीं रहना चाहिए। इसको इस तरीके से भूनते रहें। लगभग दस मिनट आपके भूनने में इसको लग जाएंगे। लो टू मीडियम फ्लेम पर ही आपने इसको भूनना है। अब जैसा कि दोस्तों मेरा ये आप देख रहे हैं इस तरीके से भुन चुका है। दोस्तों यदि आपको आटा सूखा लगे अपना तो थोड़ा सा घी और डाल सकते हैं इसमें, और यदि नहीं सूखा लगे तो आप इसको इसी तरह से भूनते रहें। दस मिनट के बाद दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं मेरा ये इस तरह से भुन चुका है, ये चूरमे की तरह सी लग रहा है। अब आपने इसमें डालना है आधा कप दूध, लेकिन दूध हम थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे, एक एक चम्मच करके आप डालेंगे दूध, ताकि एकदम से सारा ये पतला ना बन जाए। थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे। और जब आप दूध डाल रहे हैं इसमें तो आपने गैस को बिल्कुल सिम कर देना है, क्योंकि इससे भाप बहुत ज्यादा निकलेगी तो आपका हाथ वगैरह जलने का डर रहेगा। इसलिए बिल्कुल लो फ्लेम आप कर दें जब आप दूध डाल रहे हैं। एक एक दो दो चम्मच करके आप डाल लीजिए आधा गिलास दूध इस तरीके से, और इसको तब तक हिलाएं जब तक कि सारा दूध इसमें से खत्म ना हो जाए। इस तरीके से आपकी डलियां सी बनने लगेंगी। इसको आप इस तरीके से चम्मच की सहायता से या पलटे की सहायता से आप इसको तोड़ लीजिए सारी डलियों को। इसमें लम्स वगैरह नहीं होने चाहिए। धीरे धीरे आप जब आपका दूध सारा इसमें से खत्म हो जाए तो आपने फ्लेम को मीडियम कर लेना है। मीडियम करने के बाद इसको पाँच से सात मिनट दोबारा भूने। ये देखिए दोस्तों, मेरा ये अब हो चुका है। लगभग सात आठ मिनट के बाद मेरा इस तरीके से आपको ये दिखाई दे रहा है, ये पूरा भून चुका है। अब इसमें कच्चापन बिल्कुल भी नहीं रहा। अब इसको तो रख देते हैं हम साइड। अब नेक्स्ट स्टेप आपने क्या करना है, लेना है एक पैन या फिर कोई कढ़ाई ले ले, बर्तन ले ले कोई, उसमें आपने तरबूज के बीज को डालना है। वाटरमेलन सीड्स डालने हैं आपने इस तरीके से, और इनको ड्राई रोस्ट करना है। ये दो मिनट में आपके ड्राई रोस्ट हो जाएंगे। ये देखिए अब इसमें से चट चट की आवाज आने लगी है, तो गैस कर दे बंद और ये हमारे रोस्ट हो चुके हैं। अब आपने इन्हीं तरबूज के बीज को जो हमने अभी आटा और सूजी भुने हैं उसमें डाल दीजिए इस तरीके से। अब इसमें मैंने डालना है डेढ़ कटोरी बूरा। जैसे कि मेरा एक कटोरी मैंने आटा लिया था और आधा कटोरी मेरी सूजी थी, तो आपने उतना ही इसमें बूरा डालना है। आप कम या ज्यादा मीठा कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर अगर आपके पास इलायची पाउडर है वो भी आप इसमें डाल सकते हैं टेस्ट के लिए, लेकिन मैं यहाँ कुछ नहीं डाल रही हूँ ऐसा वैसा। सिंपल चीजों से, बिल्कुल सस्ते सामान से आपके लड्डू बन जाएंगे। इस तरीके से आपने बूरा डालकर चम्मच से पहले मिला लें, फिर आप हाथ से इस तरीके से मिला लें। इसको मिलाने के बाद दोस्तों जैसे कि आप देख रहे हैं ये सूखा सूखा लग रहा है। अब जो हमारा घी बचा था एक कटोरी में से वो भी थोड़ा थोड़ा करके डाल लेते हैं। इस तरीके से मैंने थोड़ा डाल लिया है। अब इसको मिला लीजिए। मिलाने के बाद भी आपने सारी जो कटोरी घी था सारा इसमें डाल लेना है। अगर आपको कमी लगे घी की फिर भी तो थोड़ा सा गर्म करके घी वो भी डाल सकते हैं। अब हमने इसके लड्डू बांधने हैं। देखिए इस तरीके से थोड़ा सा पोर्शन आप ले लीजिए आटे का और हाथ से आप लड्डू बनाएं इस तरीके से। ये बहुत ही आसान है बनाना। ये लीजिए दोस्तों मेरे लड्डू तैयार हैं। इस तरीके से आपने सारे लड्डू बना लेने हैं। ये लीजिए दोस्तों मेरे सारे लड्डू बनकर तैयार हैं। एक कटोरी आटा और आधा कटोरी सूजी से मेरे इतने सारे लड्डू बन गए हैं। दोस्तों ये लड्डू प्रोटीन से भरपूर हैं, कैल्शियम की कमी आपकी दूर हो जाएगी अगर आप इन लड्डू को खाते हैं। बस एक लड्डू ही बहुत है हर रोज। गर्मियों में आप इन लड्डू को घर में जरूर बनाएं और अपने बच्चों को भी जरूर खिलाएं। बच्चे हों या बूढ़े हों, सबको ये लड्डू बहुत ही पसंद आने वाले हैं। तो इस तरीके से दोस्तों आप अपने घर में लड्डू बनाएं और इंजॉय करें। यदि आप ये लड्डू घर में बनाएंगे तो आपको बाजार से लाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो दोस्तों आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी? अच्छी लगी तो प्लीज हमारी रेसिपी को, हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।